आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नई वीडियो में। लेके आए हैं दो एक्सक्लूसिव खबर future retail slash future group के बारे में। कब होगा इस सब का अंत, कब होगी डील का अनाउंसमेंट और कब फाइनली रिलायंस को ये सारे के सारी चीजें मिल जाएंगी। आइए पूरा विश्लेषण करते हैं, दोनों खबरों को पढ़ेंगे और बताएंगे आपको उनकी सरल भाषा में व्याख्या कर कर क्या कंक्लूजन निकलता है। अगर हम सबसे पहले बात करें, जो सबसे पहली खबर हमारे पास है, क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कब डील कंप्लीट हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों, इसका आंसर दो तरह से करेंगे। सबसे पहले सेबी का अप्रूवल मोस्ट इंपॉर्टेंट अप्रूवल है यहां से, और इसका अप्रूवल जो ट्रेडिंग सर्कल में हमने आपको ऑलरेडी इंफॉर्मेशन दी हुई है, हमारे हिसाब से इकतीस तारीख से पहले पहले इसका अप्रूवल आ जाना चाहिए। इकतीस जनवरी की बात कर रहे हैं यहाँ पर, और जब ये सेबी का अप्रूवल आ जाएगा तो उसके दो महीने के अंदर ये पूरी डील का काम खत्म हो जाना चाहिए, रीलिस्टिंग हो जानी चाहिए। तो ये है एक्सपेक्टेशन और यही हमारी शुरू से बात थी और यही किशोर बियानी जी का बयान भी आया। बहुत बड़ा स्टेटमेंट दिया है, Amazon was fully aware of talks with Reliance Industries for sales of retail asset. ये क्लियर है, हमने शुरू से इसको अपने चैनल पर बताया हुआ है कि Amazon was already into the forte, but वो नहीं चाहता था कि किसी तरह से ये डील कंप्लीट हो और वो खुद भी नहीं चाहता था कि फ्यूचर रिटेल को कोई फायदा मिले फ्यूचर कूपन की तरफ से। तो इसके चलते हुए दोनों के लिए क्राइसिस हुआ और यहां पर कोविड के चलते हुए फ्यूचर रिटेल का बिजनेस पूरी तरह से ठप हो गया। तब जाकर रिलायंस ने उसको खरीदा। इन्होंने कहा है he hope to complete the deal with Reliance within two months of SEBI approval. तो देखिए, अगर अज्यूम करते हैं इकतीस तारीख तक, इकतीस जनवरी तक सेबी का अप्रूवल आ जाता है, तो इकतीस मार्च तक ये डील पूरी हो जानी चाहिए। This is as per the official statement from Kishore Biyani. आपको पता ही होगा, साथ ही साथ में आर्बिट्रेशन भी चल रहा है और यहां पर कि आर्बिट्रेशन प्रोसेस और जो सेबी अप्रूवल है that can continue at the same time, deal completion same time पर हो सकती है। तो यहां पर आपने देखा होगा पिछले तीन चार दिनों से किशोर बियानी जी का कई लेटर्स इशू हो रहे हैं, कई बयान आ रहे हैं। उन सब का क्या मतलब है यहाँ पर देखिए, आपको समझाना चाहेंगे कि जितने भी ये लेटर आ रहे हैं उनसे सिंपल एक चीज वो दिखाना चाहते हैं कि यहां पर आप अमेजन को हल्का मत समझिए। अमेजन बहुत गहरे पानी में है, उनको सारी चीजों का पता है। हेल्प ना करके बल्कि वो चाहते हैं कि फ्यूचर ग्रुप किसी तरह से डूब जाए और रिलायंस इंडस्ट्रीज को फ्यूचर ग्रुप ना मिले। ये सारी डिले टैक्टिक है जिसके चलते हुए वो नहीं चाहते कि रिलायंस इंडस्ट्रीज ऑनलाइन जायंट बने। अभी currently Reliance Industries e commerce में केवल एक परसेंट का कंट्रीब्यूशन करता है, वहीं इक्यासी परसेंट अमेजन और फ्लिपकार्ट के होते हैं। तो ये बहुत जल्दी रिवर्स होने वाला है जैसे ही ये डील कंप्लीट होगी। तो इसके चलते हुए ये यहां पर थोड़ा सा उनको कांटे वाली बात लग रही है कि यहां पर नहीं होगा। Let's find a solution, Biyani said they never got any solution from Amazon except lot of paperwork. तो ये उनका क्लियर स्टेटमेंट है जिसके चलते हुए यहां पर क्लियर होगा कि इन्होंने आगे आने वाले समय में इसको सेबी का अप्रूवल आते के साथ ही जो उन्होंने एन ओ सी दिखाया है, no objection certificate, has urged to review the impugned transaction be suspended. तो अमेजन कह रहा है कि ये ट्रांजैक्शन नहीं होना चाहिए, वहीं future group ने एन ओ सी दिखाया है उनको कि ये डील करा दीजिए, हाई कोर्ट ने इसको अप्रूव कर दिया है। तो सेबी का डिसीजन इंपॉर्टेंट है। अगर दूसरी खबर की बात की जाए तो देखिए इसका एस I A C का जो आर्बिट्रेशन प्रोसेस चल रहा है, वैसे तो वो ऑलरेडी उसका इंटरिम ऑर्डर आ चुका है, तो फाइनल ऑर्डर के लिए अब तीन कलीग्स हो गए हैं जो इसका ओवरऑल सुपरवाइज करेंगे। शायद आपको पता ही है, दो कलीग्स जो इसके शुरू से किए हुए हैं वो है एल्बर्ट और जैन। तो दोनों के नाम हमने अपने पहले वीडियो में भी बताए थे। अब इनके साथ में तीसरा मेंबर मिशेल माइकल भी जुड़ गए हैं। तो ये तीनों मिलकर इसका डिसीजन लेंगे कि आर्बिट्रेशन का क्या होगा। आर्बिट्रेशन के लिए हम कोशिश करेंगे हम अपने वन ऑफ our lawyers का आपको बात बताएं, उनकी जो इन्फॉर्मेशन देंगे वो हम आपको तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे अगले वीडियो में। अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में डालिए, will be more than happy to get him state something for us based on their experience. He is in Delhi, तो हम कोशिश करेंगे उनसे आपको बात कराने के लिए। अगर यहाँ पर कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में डालिएगा। अब इस सब के चलते हुए अब हम क्या कंक्लूजन निकालें कि आगे आने वाले समय में फ्यूचर रिटेल और future group का क्या हो सकता है। तो देखिए दो सिनेरियो हैं कि यहाँ पर सेबी का अप्रूवल आए और जैसा हमारा टाइमलाइन है उसके हिसाब से आए, ताकि आगे का प्रोसेस कंप्लीट हो और दो महीने के अंदर ये डील पूरी हो जाए। वहां पर अगर एक बार सेबी का अप्रूवल आ जाता है तो एस I A C का आर्बिट्रेशन जो प्रोसेस है वो वुड बी नेग्लेक्टेड। तो यही एक की कॉन्टेक्स्ट पॉइंट है जो आपको समझना है। एस I A C का रूलिंग जो है वो आर्बिट्रेशन के बेसिस पर है और वो वहां पर सिंगापुर कोर्ट के accordingly, not as per Indian law. Fundamentally ये स्ट्रांग है, आप चाहें तो इसको अपने पोर्टफोलियो में रखिए। Please consult your financial advisor before investing in trading. Technically अभी वीक चल रहा है, अगर आप डिफरेंट टेक्निकल पैरामीटर पर देखेंगे तो उसके हिसाब से हम कंक्लूजन ये बता रहे हैं। हमारा टारगेट एक सौ सत्तर का फ्यूचर रिटेल का जो हम अभी तक होल्ड करके रखे हुए हैं।
चैनल का फाइव बाय फाइव रूल दिखाया था। और अगर आप लर्निंग सीखना चाहते हैं स्टॉक मार्केट में और या फिर आप डे ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो आप हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं। Will be more than happy to help you. हमने कोर्स कस्टम डिजाइन किया है, एट थाउजेंड रुपीज चार्जेस हैं, जिसमें आपको हैंड होल्ड कर कर ट्रेडिंग सिखाई जाएगी। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन मंगलमय हो। Bye guys.